इस editorial में हम बात करेंगे भारत में बढ़ती हुई महंगाई के संबंध में। ग्रोइंग प्राइस प्रेशर्स, बढ़ता हुआ कीमतों का दबाव। Policy makers need to tame, tame का मतलब होता है किसी चीज़ को कंट्रोल करना। इन्फ्लेशन का मतलब होता है मुद्रास्फीति, इसको आप महंगाई भी कह सकते हो। और रिस्क इट अंडरमाइनिंग, अंडरमाइन का मतलब होता है किसी चीज़ को और ज़्यादा वीक बना देना, और ज़्यादा कमज़ोर कर देना किसी चीज़ को, या फिर कोई कोई चीज़ जिसके कि सफल होने के चांसेस हैं उन चांसेस को कम कर देना। The growth they seek, seek का मतलब होता है चाहना किसी चीज़ को, टू सपोर्ट। तो यहाँ पर editorial बताता है कि जो हमारे नीति निर्माता हैं, जो कि मुद्रास्फीति से संबंधित नीतियों को तय करते हैं, तो पॉलिसी मेकर्स के लिए ज़रूरत है कि वे इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश करें, नहीं तो रिस्क, नहीं तो जो है जोखिम बढ़ जाएगा। किस चीज़ का जोखिम बढ़ जाएगा? अंडरमाइनिंग द ग्रोथ, कि जो ग्रोथ अर्थव्यवस्था में जो वृद्धि देखने को मिल रही है, है ना, दे सीक, यानी कि पॉलिसी मेकर्स क्या चाहते हैं? पॉलिसी मेकर्स चाहते हैं ग्रोथ को सपोर्ट करना, वृद्धि को सपोर्ट करना, लेकिन ये जो वृद्धि है यही कमज़ोर पड़ जाएगी अगर लगातार इन्फ्लेशन बढ़ती जाती है। Inflation in India continues on a worrying up trend. Inflation in India, Bharat में मुद्रास्फीति, ध्यान में रखना ये मुद्रास्फीति टेक्निकल टर्म है, इसका मतलब महंगाई होता है ना। तो inflation in India continues on a worrying up trend, up trend का मतलब है लगातार ऊपर जाना। With the consumer price index based, ये क्या है? CPI, consumer price index CPI, इसके द्वारा जो है ये एक सूचकांक है, ये दर्शाता है महंगाई को इंडिकेट करता है। तो महंगाई जो है भारत में लगातार जो है चिंताजनक, चिंताजनक रूप से बिल्कुल ऊपर बनी हुई है। अगर हम देखें सीपीआई है ना, रीडिंग एक्सेलरेटिंग, एक्सेलरेटिंग का मतलब है और ऊपर जाते हुए, और ऊपर बढ़ते हुए, to an eight month high of six point zero seven percent last month. तो लास्ट मंथ जो हमने सीपीआई नोट की, तो उस सीपीआई में लगातार हमें वृद्धि देखने को मिली, पिछले आठ महीनों में सर्वाधिक वृद्धि, जो कि कितनी रही? Six point zero seven percent. While wholesale prices, अगर हम बात करें थोक कीमतों की, यानी कि थोक में जो वस्तुएं खरीदी जाती हैं, होलसेल प्राइसेस, लॉग्ड, लॉग्ड का मतलब है यहाँ पर टू ऑफिशियली रिकॉर्ड समथिंग, है ना, किसी चीज़ को ऑफिशियली दर्ज करना। तो होलसेल प्राइसेस जो है वे कितनी दर्ज की गई? A double digit A double digit increase for the eleventh straight month, लगातार ग्यारहवें महीने डबल, डबल डिजिट में जो है दर्ज की गई होलसेल प्राइसेस। डबल डिजिट, देखो ये क्या है, एक सिंगल डिजिट में है सिक्स है ना, डबल डिजिट का मतलब है टेन, इलेवन, ट्वेल्व इस तरह से है ना। फरवरीज हेडलाइन डब्ल्यू पी आई की फरवरी की अगर हम बात करें हेडलाइन डब्ल्यू डब्ल्यू पी आई यानी कि फरवरी में क्या रही मुख्य न्यूज़ डब्ल्यू पी आई के संबंध में, W P I inflation, wholesale price inflation spurted, इस स्पर्ट का मतलब यही होता है S P U R T, इसका मतलब है इंक्रीज, टू इंक्रीज और grow very quickly to thirteen point one one percent है ना। तो फ-, फ-, फरवरी में हमें क्या देखने को मिला, ये जो डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन है, है ना, इसमें हमें ग्रोथ देखने को मिली, वृद्धि देखने को मिली, और ये कितनी रही, तेरह पॉइंट एक एक परसेंट। रिटेल इन्फ्लेशन, अगर हम खुदरा मुद्रास्फीति की बात करें, देखो रिटेल का मतलब क्या होता है, चीज़ें जब आप रिटेल में खरीदते हो ना तो ये दुकान पर जाकर आप एक या एक वस्तु या दो वस्तु जो खरीद ली, इनको बोलते हैं हम retail. Retail inflation remained stuck, stuck का मतलब है किसी एक जगह पे फंस जाना या एक ही जगह पे बने रहना। Above the R B I's upper tolerance, tolerance का मतलब है जिसको आप सह सकते हो, जिसे आप बर्दाश्त कर सकते हो। अपर टॉलरेंस थ्रेशोल्ड का मतलब है limit of six percent for the second month. तो अगर हम बात करें रिटेल इन्फ्लेशन की, तो रिटेल इन्फ्लेशन भी लगातार जो है आरबीआई ने एक लेवल सेट कर रखा है। भाई आरबीआई ने क्या है, एक upper level, upper threshold limit जो है आरबीआई ने सेट कर रखी है कि भाई इससे ऊपर रिटेल इन्फ्लेशन नहीं जानी चाहिए। लेकिन लगातार दूसरे मंथ, लगातार दूसरी मंथ आरबीआई का जो आरबीआई का जो अपर थ्रेशोल्ड है उसके ऊपर रिटेल इन्फ्लेशन बनी रही। एज वो ऐसा इसलिए फूड प्राइस इन्फ्लेशन कि अगर भोजन से संबंधित ये जो हमारे खाद्यान्न हैं इससे संबंधित अगर हम कीमतों की बात करें, फूड प्राइस इन्फ्लेशन क्विकंड, इनमें जो है तेजी आई टू 5.85%। तो फूड प्राइस इन्फ्लेशन जो है वो कितनी रही, 5.85%। हाउस होल्ड्स का मतलब है घर, कि ये आम घर की अगर हम बात करें घरों की, households in the hinterland, hinterland का मतलब होता है अंतर्वर्ती क्षेत्र, देश के अंदरूनी क्षेत्र। भाई एक तो हो गई मेन मेन सिटीज़, और इसके अलावा ये है एक तरीके से ग्रामीण क्षेत्र या अंतर्वर्ती क्षेत्र। Households in the hinterland bore a bigger brunt. देखो the brunt of something, the brunt of something, इसका मतलब होता है the worst problems caused by something, कि किसी समस्या के सबसे खराब परिणाम, किसी समस्या के सबसे खराब नुकसान। और यहाँ पे ये जो लिख-, लिखा हुआ है ना Bear the brunt of, bear इसका मतलब है सहन करना, bear the brunt of something का मतलब है किसी चीज़ के बुरे परिणामों को झेलना, है ना, उनसे, उनसे, उनको झेलना। तो विभिन्न जो घर हैं, खास करके देश के अंदरूनी क्षेत्रों में, उन्होंने झेला, किस चीज़ को झेला? Bigger brunt of the burden, उन्होंने और ज़्यादा भार झेला। एज, ऐसा इसलिए, price gains measured by the consumer food prices की कीमतों में बढ़ोतरी जो कि मापी जाती है कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स के द्वारा। तो रूरल क्षेत्र में ये जो अगर हम बात करें ना कि रूरल क्षेत्र में क्या रहा, सर्ज का मतलब है बढ़ोतरी होना, by 69 basis point from January level. तो जनवरी का जो लेवल था उस लेवल से अगर हम देखें तो 69 बेसिस पॉइंट्स की वृद्धि हमें देखने को मिली कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स में ग्रामीण क्षेत्रों में, और वो कितनी हो गई टू 5.87%। Price gains in the key protein source of meat and fish, price gain की कीमतों में बढ़ोतरी की अगर हम बात करें in the key protein source की मुख्य प्रोटीन के जो स्रोत हैं जैसे कि मीट या फिश, इनकी अगर हम कीमतों की बात करें तो जंप्ड, तो इनमें भी बड़ा उछाल देखने को मिला हमें बाय ऑलमोस्ट 200 बेसिस पॉइंट्स। कितना इनमें देखने को मिला हमें 200 बेसिस पॉइंट का की बढ़ोतरी देखने को मिली from the preceding month. Preceding का मतलब होता है पूर्व वाला, पहले वाला, तो पहले पूर्व वाले मंथ की तुलना में 200 बेसिस पॉइंट की जो है हमें बढ़ोतरी देखने को मिली इन प्रोटीन सोर्सेस में ना, मीट और फिश में, जो कि कितनी हो गई टू सेवन पॉइंट फोर फाइव परसेंट। वाइल जबकि न्यूट्रिएंट रिच वेजिटेबल्स की न्यूट्रिएंट रिच जो वेजिटेबल्स हैं, विभिन्न तरह की जो सब्जियां हैं, ऑल्सो लॉग्ड, तो उनमें भी जो है दर्ज किया गया क्या, इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति ऑफ 6.13% इन फरवरी। तो फरवरी में जो विभिन्न वेजिटेबल्स हैं उनमें भी जो है इन्फ्लेशन कितनी दर्ज की गई, 6.13%। बेलाइंग, देखो बेलाइंग का मतलब होता है झुटलाते हुए, इस बात को झूठ साबित करते हुए, गलत साबित करते हुए। Belying the central bank's prognostication. देखो प्रोग्नोस्टिकेशन का मतलब होता है कि कोई चीज़ जो भविष्य में होने वाली है उसके बारे में कुछ कहना। एक तरीके से ये प्रोग्नोस्टिकेशन आप समझ सकते हो, एक तरीके से आप कह सकते हो भविष्यवाणी, कि पहले से जो है प्रेडिक्ट करना किसी चीज़ के बारे में, है ना, कि भाई भविष्य में क्या होने की संभावना है उसके बारे में प्रेडिक्ट करना, तो प्रेडिक्शन कह सकते हो आप इसे।
तो ये जो वेजिटेबल्स में ग्रोथ हमें देखने को मिली फरवरी में, है ना, सिक्स पॉइंट तेरह, six point one three percent की, इस बात को झुटलाते हुए द सेंट्रल बैंक्स प्रोग्नोस्टिकेशन, भाई जो सेंट्रल बैंक है उसने इस बात की भविष्यवाणी की थी, product prognostication last month of an expected easing of vegetable prices. Expected का मतलब है जो आपने आशा की थी, ईज का मतलब है थोड़ी राहत मिलना, थोड़ी कमी आना। Vegetable prices on fresh winter crop arrivals. तो सेंट्रल बैंक का कहना था कि भाई सर्दियों के टाइम पे जब क्रॉप आएगी, सर्दियों के टाइम पे फसल आने के दौरान जो है वेजिटेबल प्राइसेस जो है उनमें कमी आएगी, ऐसी आशा सेंट्रल बैंक ने जताई थी। लेकिन इस आशा को बिलाई करते हुए, इस आशा को झुटलाते हुए हमें इन्फ्लेशन जो है ज़्यादा देखने को मिली। और ज़्यादा किससे देखने को मिली? सेंट्रल बैंक ने जो भविष्यवाणी की थी उससे ज़्यादा। And even though inflation in oils and feeds ease, ease का मतलब है वही राहत मिलना, by more than 220 basis points, कि अगर हम बात करें एंड इवन तो हालांकि यद्यपि inflation in oils and fats और विभिन्न तरह के जो ऑयल्स हैं और जो फैट्स हैं इनमें अगर हम मुद्रास्फीति की बात करें तो इनमें जो है काफ़ी कमी आई, कितनी? 220 बेसिस पॉइंट्स की कमी आई और इतनी देखने को मिली हमें, है ना, इन्फ्लेशन ऑयल्स एंड फैट्स में 16.44%। देयर इज लिटिल रूम, देखो अगर यहाँ पर लिखा होता ना अ लिटिल रूम तो इसका मतलब होता कि भाई थोड़ी बहुत गुंजाइश है, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है देयर इज लिटिल रूम, तो इसका मतलब हुआ कि बिल्कुल न के बराबर गुंजाइश है फॉर चीयर, है ना। तो यहाँ पर एडिटोरियल बताता है कि ठीक है ऑयल्स एंड फैट्स जो है इनमें थोड़ी सी हमें इन्फ्लेशन में कमी देखने को मिली है ना, 220 बेसिस पॉइंट्स की कमी देखने को मिली, फिर भी प्रसन्न होने के लिए कोई ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। गिवन इस बात को देखते हुए, इस बात को ध्यान में रखते हुए that one can expect a spike, spike का मतलब है बढ़ोतरी, अगेन दिस मंथ, वो इसलिए कि देखो वन का हम प्रयोग करते हैं किसी भी जनरल व्यक्ति के लिए ना, कोई भी, कोई भी जनरल व्यक्ति के लिए हम वन का प्रयोग करते हैं। Given that one can expect यानी कि आम आदमी जो है ये उम्मीद कर सकता है कि फिर से हमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी ऑयल्स एंड फैट्स में। क्यों? वो इसलिए है ना, गिवन का मतलब होता है इस बात को ध्यान में रखते हुए। In the wake of, in the wake of का मतलब है के चलते, के कारण, ऑफ द एब्रप्ट, एब्रप्ट का मतलब है अचानक से, डिसरप्शन का मतलब है बाधा, रुकावट, in the supply of edible oils from war torn, war war torn का मतलब है जो युद्ध से ग्रसित है, जो युद्ध से जूझ रहा है, फ्रॉम वार टॉर्न यूक्रेन, कि जो यूक्रेन है जो कि वार झेल रहा है ना, वार टॉर्न का मतलब है जो वार झेल रहा है, तो यूक्रेन जो कि वार झेल रहा है वहाँ से भारत को जो है काफ़ी हद तक जो है एडिबल ऑयल्स सप्लाई होता है, और उस सप्लाई प्रोसेस में जो है अचानक से रुकावट आ जाने के कारण फिर से हमें क्या देखने को मिलेगा, जो ऑयल्स और फैट्स हैं उनमें वृद्धि देखने को मिलेगी उनकी प्राइस में। विच इज, अब यूक्रेन के लिए कहा जा रहा है कि which is the largest source of sunflower oil. Import का मतलब होता है किसी चीज़ को आयात करना इनटू इंडिया। तो यूक्रेन जो है सबसे बड़ा स्रोत है जहां से भारत सनफ्लावर ऑयल को आयात करता है। With price gains in clothing and footwear, कि कपड़े और अगर ये जूते चप्पलों की अगर हम बात करें ना, इनमें अगर हम मूल्य वृद्धि की बात करें, fuel and light and transport and communication, इसके अलावा विभिन्न जो फ्यूल्स हैं, लाइट है, ट्रांसपोर्ट के जो साधन हैं, कम्युनिकेशन संचार के जो साधन हैं, all running well above eight percent level, इन सभी क्षेत्रों में महंगाई एट प्रतिशत लेवल से ऊपर चल रही है। The overall trend in retail inflation is now clearly broad based across consumption categories. अब एडिटोरियल आगे बताता है कि अगर हम तो ओवरऑल ट्रेंड की बात करें ना, कि भाई अगर हम बात करें तो ओवरऑल, तो ये जो रिटेल इन्फ्लेशन है यानी कि खुदरा क्षेत्र में ये जो इन्फ्लेशन है क्लियरली एकदम स्पष्ट रूप से ब्रॉड बेस्ड। देखो जब हम किसी भी चीज़ के लिए बोलते हैं ब्रॉड बेस्ड, इसका मतलब होता है that will affect many different places, that will affect many different activities. तो retail inflation is now clearly broad based across consumption categories. अब यहाँ पे ये अक्रॉस आया है कि ये जो विभिन्न विभिन्न तरह की जो कंजम्पशन कैटेगरीज है, यानी कि विभिन्न क्षेत्रों में जो उपभोग कंज्यूमर्स के द्वारा किया जाता है, तो उन सभी क्षेत्रों को जो है इन्फ्लेशन प्रभाव, प्रभावित करेगी, प्रभाव डालेगी। एंड डिसकंसर्टिंगली का मतलब है चिंताजनक रूप से, डिसकंसर्टिंगली का मतलब है चिंताजनक रूप से, वे अबव काफ़ी ऊपर है, काफ़ी ज़्यादा है टॉलरेंस लेवल, यानी कि महंगाई का वो लेवल जिसे हम बर्दाश्त कर सकते हैं उससे काफ़ी ऊपर महंगाई का लेवल बना हुआ है। Also with the pump prices of fuels yet to reflect का मतलब है प्रदर्शित करना, द रिसेंट अपसर्ज का मतलब है बढ़ोतरी इन इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस, कि जो पंप प्राइसेस होती हैं फ्यूल की, यानी कि आप पेट्रोल पंप पे जाके जो कीमत चुकाते हो फ्यूल के लिए, तो अभी येट टू रिफ्लेक्ट का मतलब है अभी जो पंप प्राइसेस हैं उनको प्रदर्शित करना है, यानी कि अभी आने वाले टाइम में हम देखेंगे कि जो पंप प्राइसेस है उनमें और ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। क्यों? To reflect the recent upsurge, कि अभी हाल ही में जो बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है इन इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस, कि अंतर्राष्ट्रीय तेल की जो कीमतें हैं उनमें अभी हाल ही में हमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। क्यों? इन द वेक ऑफ, के चलते, के कारण, रशियास इन्वेजन, इन्वेजन का मतलब है अटैक, आक्रमण, Of its south western neighbour, कि रशिया ने अपने साउथ वेस्टर्न पड़ोसी पर जो अटैक किया है, यानी कि यूक्रेन पर जो अटैक किया है, उसके चलते इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस में बढ़ोतरी हुई है और ये बढ़ोतरी अभी जो है रिफ्लेक्ट होनी बाकी है पंप प्राइसेस पे, यानी कि ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन इन्फ्लेशन। तो इन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अगर हम बात करें ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन की, है ना, कि ये जो हमारी परिवहन सेवा है इसमें जो मूल्य वृद्धि है इज सर्टेन, ये निश्चित रूप से और ज़्यादा बढ़ेगी। इज सर्टेन टू क्लाइंब का मतलब है और ऊपर जाना, और बढ़ना। Is certain to climb sharply यानी बहुत ही तीव्र रूप से। तो इसके चलते जो ट्रांसपोर्ट क्षेत्र है उसमें मूल्य वृद्धि बहुत ही तीव्र रूप से ऊपर जाएगी, ये तय है। वंस, जब एक बार state run refiners reset prices to reflect crude cost, कि भाई स्टेट रन रिफाइनर्स जो हमारी विभिन्न रिफाइनरीज हैं जो कि राज्य के द्वारा संचालित की जाती हैं, रीसेट का मतलब है पुनः सेट करना, प्राइसेस कि भाई वे अपनी जब प्राइस को पुनः सेट करेंगी टू रिफ्लेक्ट क्रूड कॉस्ट, यानी कि क्रूड ऑयल जो खरीदा जाता है भारत सरकार के द्वारा, उस है ना क्रूड ऑयल जो खरीदा खरीदा जाता है वो कहाँ आता है, विभिन्न रिफाइनरीज में आता है। इसके बाद में रिफाइनरीज के माध्यम से ये फ्यूल जो है विभिन्न जो है पंप, विभिन्न जो है पेट्रोल पंप्स तक पहुंचता है। तो अभी स्टेट रन रिफाइनरी जो है वे दोबारा से प्राइस को रीसेट करेंगी, तो उस रीसेट प्राइस का खामियाजा अल्टीमेटली कस्टमर को ही भुगतना पड़ेगा। The price of India's crude basket had already risen. The price of India's crude basket, यहाँ इंडियाज क्रूड बास्केट का मतलब है कि भाई ये भारत जो भी कच्चा तेल खरीदता है ना पूरे इंटरनेशनल कम्युनिटी से, हैड ऑलरेडी रिजन, रिजन का मतलब है और ऊपर बढ़ जाना, और ऊपर उठ जाना, by over twenty dollar, twenty dollar a barrel since December to ninety four point zero seven dollar last month. तो दिसंबर में ये जो भारत आप कहते हो, कह सकते हो कि इंडिया का जो क्रूड बास्केट है, तो उस समय क्या थी कीमत दिसंबर के आसपास ट्वेंटी डॉलर अ बैरल, और अब कितनी हो गई है नाइन्टी फोर डॉलर अ बैरल, पिछले महीने इतनी दर्ज की गई। देखो कितना अंतर आ गया, बीस से लेकर ninety four. And with global crude prices currently in uncharted territory. देखो अनचार्टेड का मतलब है जिसका अभी आपने मैप तैयार नहीं किया है ना, अनचार्टेड का मतलब है कि भाई अभी अभी जो है ना आपके लिए ये सिचुएशन अनचार्टेड का मतलब है अनफेमिलियर है। यूक्रेन वार के चलते अभी भी स्थिति पूरी तरीके से स्पष्ट नहीं हुई है। किसी भी चीज़ को चार्ट कर लेने का मतलब है किसी भी चीज़ का बिल्कुल नक्शा तैयार कर लेना, उसको बोलते हैं कि भाई हाँ आपने चार्ट प्रिपेयर कर लिया अच्छी तरीके से। अनचार्टेड का मतलब है अभी तक जो सिचुएशन है या कोई भी जो परिस्थिति है वो अनचार्टेड है, इसका मतलब है अभी भी वो आपके लिए अनफेमिलियर बनी हुई है ना, अननोन बनी हुई है।
With global crude prices currently in uncharted territory का मतलब है क्षेत्र, ऑन अकाउंट ऑफ का मतलब है के चलते, द वार, कि वार के चलते, यूक्रेन वार के चलते ग्लोबल क्रूड प्राइसेस जो हैं वे अननोन स्थिति में बनी हुई हैं। And the rupee having weakened, and the rupee having weakened by about लगभग 2.5% against the dollar since the start of the conflict. Conflict का मतलब है संघर्ष, यानी कि ये रशिया यूक्रेन संघर्ष होने के साथ ही हमें क्या देखने को मिला है, रुपी की जो कीमत है उसमें कमी आई है, यानी कि रुपया कमजोर पड़ गया है किसके, डॉलर के मुकाबले, कितना, ढाई परसेंट, है ना। It is hard to see any near term, near term का मतलब है निकट की अवधि में, relief on the fuel price front का मतलब है मोर्चा। तो ये काफ़ी मुश्किल है कि हम निकट भविष्य में जो है कोई राहत देख पाएँ फ्यूल प्राइस के मोर्चे पर, फ्यूल प्राइस के संबंध में। अ ग्लांस का मतलब है एक नज़र। At last months producers, at last months producer prices of the energy basket shows, अगर हम एक पिछले महीने जो है, पिछले महीने का जो भी हमारे पास में डेटा अवेलेबल है उसके ऊपर अगर हम नज़र डालें, है ना, खास करके एनर्जी के संबंध में, तो वो क्या दिखाता है, वो, वो आंकड़े हमें क्या दिखाते हैं, inflation in the fuel and power category, कि फ्यूल और पावर कैटेगरी में जो इन्फ्लेशन है of the wholesale price index, है ना, पूरा डब्ल्यू पी आई की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, है ना, थोक, थोक संबंध में अगर हम बात करें तो वाज एट 31.5%। तो फ्यूल एंड पावर कैटेगरी में जो डब्ल्यू पी आई था पिछले महीने वो कितना दर्ज किया गया, 31.5%। एंड इन अ साइन, और एक चिन्ह के रूप में, एक संकेत के रूप में, that manufacturers are no longer able, कि जो निर्माण करता है मैन्युफैक्चरर, है ना, कि भाई जो निर्माण करता है, निर्माण करने वाले जो विभिन्न कंपनीज हैं, आर नो लॉन्गर एबल, अब वे अधिक लंबे समय तक इस योग्य नहीं है to keep absorbing cost pressure, कि कीमतों का जो लगा, लगातार दबाव बढ़ रहा है उसको एब्जॉर्ब कर लेना। एब्जॉर्ब कर लेने का मतलब होता है कि कीमतों का दबाव जो है खुद भुगत लेना। तो विभिन्न कंपनीज जो है अब वे इस हालत में नहीं है कि बढ़ती हुई कीमतों का दबाव जो है स्वयं झेल लें, यानी कि बढ़ती हुई कीमतों का दबाव अब उन्हें कंज्यूमर तक पास करना पड़ेगा, यानी कि अल्टीमेटली प्राइस जो है वह कंज्यूमर को ही पे करनी पड़ेगी। Inflation in manufactured products accelerated to 9.85%, कि महँगाई की अगर हम बात करें कि जो भी निर्मित प्रोडक्ट्स होते हैं हमारे, उनमें महँगाई जो है हमें और ज़्यादा बढ़ गई, मतलब है ना, कितनी बढ़ गई, एक्सेलरेट का मतलब है और ऊपर चले जाना, और बढ़ जाना, टू 9.84%। प्रीसेजिंग, देखो प्रीसेज का मतलब होता है कुछ कहना, यानी कि प्रीसेज का मतलब आप एक तरीके से कह सकते हो कि टू शो या to suggest that something unpleasant will happen, मतलब कुछ ऐसा संकेत देना कि आगे भविष्य में कुछ गलत होगा, उसको बोलते हैं presage. Presaging more pains, more pain for consumers. तो ये आप कह सकते हो कि जो इन्फ्लेशन है मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स के संबंध में, ये इस तरह के शकुन दे रही है, है ना। बोलते हैं ना कि भाई अच्छे शकुन नहीं मिल रहे, तो ये बुरे शकुन देखने को मिल रहे हैं हमें। इसके माध्यम से ऐसा लग रहा है कि आगे आने वाले समय में जो कंज्यूमर्स है उन्हें और ज़्यादा दर्द झेलना होगा। RBI deputy governor Michael D Patra had last week cited का मतलब है हवाला देना, द हेडरूम अवेलेबल। अब यहाँ पर देखते हैं कि भाई आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर हैं माइकल पात्रा, आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर हैं, इन्होंने सरकार को, है ना, इन्होंने इस बात का हवाला देते हुए साइटेड द हेडरूम। हेडरूम का मतलब होता है opportunity to grow available for the government, कि भाई सरकार के पास क्या अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, सरकार के पास जो है क्या, तो हेडरूम का मतलब होता है अपॉर्चुनिटी फॉर डूइंग समथिंग, है ना, to develop, to progress. The headroom available for the government to cut taxes. तो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर द्वारा सरकार को जो है कहा गया था कि भाई आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि आप क्या करो, टैक्स में जो है कटौती करो, कि जो फ्यूल्स के ऊपर जो टैक्स लगा रहा है उसमें कटौती करो, as a source of comfort. तो इसके माध्यम से थोड़ा थोड़ा सा, थोड़ा सा कंफर्ट मिलेगा, थोड़ी राहत मिलेगी कंज्यूमर्स को ऑन द इन्फ्लेशन फ्रंट, है ना, कि भाई इन्फ्लेशन मोर्चे पे, यानी कि जो महँगाई का, महँगाई का जो मोर्चा है, यानी, यानी कि महँगाई के क्षेत्र में कंज्यूमर्स को कुछ राहत मिलेगी अगर सरकार फ्यूल्स के ऊपर लगाए जाने वाले टैक्स में कुछ कटौती करती है। With the RBI latest consumer confidence survey. देखो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे का मतलब होता है जो उपभोक्ता है वह बाजार के प्रति कितना आश्वस्त है। तो आरबीआई ने जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे किया, उस सर्वे में शोइंग, ये दिखाते हुए मोस्ट हाउस होल्ड्स की ज़्यादातर जो घर हैं भारत के, है ना, ज़्यादातर जो हाउस होल्ड्स हैं रिपोर्टिंग, उनमें इस तरह की हमें रिपोर्ट नज़र आई है, फर्दर रिपोर्टिंग फर्दर इंक्रीजेस। तो ये जो सर्वे किया गया, इस सर्वे में इस बात की जो है रिपोर्टिंग की गई, फर्दर का मतलब है और, और ऐड करते हुए, increases in overall spending on essentials, कि इसेंशियल्स का मतलब होता है बहुत ही ज़रूरी सामग्री, कि जो विभिन्न हाउस होल्ड्स हैं उन्होंने इसेंशियल्स जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जो बहुत ही ज़रूरी प्रोडक्ट्स होते हैं, उनके ऊपर तो कंज्यूमर्स ने जो है ज़्यादा पैसा स्पेंड किया है, And remaining far from, far from का मतलब है बहुत दूर। सैनगुइन का मतलब होता है ऑप्टिमिस्टिक होना, आशावादी होना, किसी चीज़ को लेकर जोश से भरे होना। And remaining far from sanguine on the prices outlook, कि अगर हम बात करें कि ये जो आउटलुक का मतलब है एक तरीके से नज़ारा, कि ये जो प्राइस आउटलुक है इस क्षेत्र में आशावादी नहीं है। जो कंज्यूमर्स हैं वे आप कह सकते हो, या जो आरबीआई का ये जो सर्वे है, ये सर्वे प्राइसेस के बारे में जो है आशावादी नहीं है। Policy makers need to act expeditiously. Expeditiously का मतलब होता है शीघ्रता के साथ, कि जो नीति निर्माता हैं उनको शीघ्रता के साथ एक्शन लेने की जरूरत है। टू टेम का मतलब है कंट्रोल करने के लिए इन्फ्लेशन, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए नीति निर्माताओं को जो है जल्दी से जल्दी एक्शन लेने की जरूरत है, अदरवाइज जो है जोखिम बढ़ जाएगा, अदरवाइज रिस्क इट अंडरमाइनिंग। और अगर पॉलिसी मेकर्स जल्दी इन्फ्लेशन को रोकने के लिए कदम नहीं उठ-, उठाते हैं तो वे जो है कमजोर बना देंगे। किस चीज़ को कमजोर बना देंगे? अंडरमाइन का मतलब और कमजोर कर देना। द वेरी ग्रोथ, कि द वेरी ग्रोथ यानी कि वृद्धि, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में वृद्धि, they are currently focused on supporting, यानी कि पॉलिसी मेकर्स अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में जिस ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए लगातार अपना ध्यान केंद्रित किए हुए हैं वह ग्रोथ खतरे में पड़ जाएगी अगर पॉलिसी मेकर्स इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जल्द ही कुछ नहीं करते हैं तो।